दोस्तो, कॉरोना वाइरस की अवेरनेस सीरीज में ये मेरी 11 वीडियो है अब इतक आप इसके भैवे रूप को समझ गए होंगे लेकिन इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपको समझ आएगा कि ये तो बस ट्रेलर था, मुवी तो बाकी है ये बात इसलिए कह रही हूं क्योंकि डेली 3,000 से ज़्यादा कॉरोना वाइरस से इंफेक्टेड नए केस सामने आ रहे हैं और टोटल इंफेक्टेड लोगों की संख्या बढ़कर करीब 35,000 हो गई है इस वाइरस से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है As of today, 8 फरवरी को 725 लोग अपनी जान गवा चुके है चाइना के बाहर भी कॉरोना वाइरस से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है Hong Kong, Thailand और Philippines में एक-एक व्यक्ति की मौत के बाद अमेरिका भी अचूता नहीं रह सका और एक इनसान के मरने की खबर आई है वही 2400 लोग जो इस वाइरस से पीडित थे उनको बचा लिया गया है अब बात कर लेते हैं डॉक्टर ली वैंग लियांकी चौतिस साल का वो डॉक्टर जिसने सबसे पहले कॉर्णा वाइरस को लेकर पूरी दुनिया को अगाह किया था आज उसी हॉस्पिटल में जिसमें वो काम करता था कॉर्णा वाइरस से अपनी जान गवा चुका है डिसेंबर 2019 में एक पेशन का इलाज करते समय ली वैंग लियां ने चाइना की पॉपलर सोशल मीडिया आप वीचैट के थू बताया की एक पेशन की सार जैसे वाइरस से मौत हो गई है जैसे ही ये खबर चाइना स्टेट पूलिस को पता लगी ली को शाबाशी देने की वजाए समाज में अफवा फलाने के जुल्म में जेल में डाल दिया और वुहान शहर पहले की तरह नॉमल चलता रहा मानो कुछ हुआ ही ना हो लेकिन सरकार के पैर तली जमीन तब खिसक गई जब दो हफ्तों के भीतरी हजारों लोगों को कॉरोना वाइरस का इंफेक्शन हुआ और लोग मढने लगे लेकिन तब तक देर हो चुकी थी आज ली जब इस दुनिया में नहीं रहा लाखों चाइनीज लोग सोशल मीडिया पे ली को अपना हीरो बता रहे हैं और सरकार पे इलजाम लगा रहे हैं कि टाइम पे ली की वाइरस को सीरियसली लिया जाता तो कॉरोना वाइरस इतना नहीं फैल पाता अब बात कर लेते हैं कॉरोना वाइरस के कहर के बाद चाइना में रहने वाले लोगों की जिंदगी कैसी हो गई है सबसे पहले बात कर लेते हैं बुहान शहर के नागरीकों की क्यों उनके लिए एक एक दिन कैद की तरह काटना इस फैले होए कॉरोना वाइरस में कितना मुश्किल होता जा रहा है लोग अपना जीवन इस टाइम होम अरेस्ट की तरह व्यतीत करने पे मजबूर है क्योंकि उन्हें पता है कि घर के बाहर निकले तो कॉरोना वाइरस के वो शिकार हो सकते हैं जहां डेली डेथ टोल राइस करता जा रहा है और सस्पेक्टेड केस इतनी जादा तेजी से बढ़ रहे हैं कि वुहान जैसी बड़ी सीटी में हॉस्पिटल्स तक ही कमी हो गई है आप अनुमान लगा लीजिए कि ये नंबर जो चाइनीज गर्मेंट पबलिक कर रही है उतना है या फिर उससे भी कहीं जादा जिसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते 11 मिलिन के अबादी वाला वुहान शहर जिसकी पॉपुलेशन लंडन से भी जादा है इस टाइम वहां की सड़के बिलकुल सुनसान है मानो कर्फ्यू लगा हो 10 lane roads जिनका वॉयल की 20st roads में count आता है वो इस टाइम बिलकुल खाली पड़ी है सड़कों पे अगर हैं तो बस taxis वो भी वही 6000 taxis जो government ने deploy की हैं लोगों के सिर्फ जरूरी आतायात के लिए मैं आपको ड्राना नहीं चाहती पर situation इस टाइम कुछ ऐसी है कि अगर आप घर से अपनी गाड़ी में निकलते हैं और आपके पास कोई emergency reason नहीं है उस travel का तो आपको वहां की police fine लगा सकती है और यहां तक की आपका license तक suspend कर सकती है लोगों को उनके apartments और room तक limited कर रखा है और रही बाद taxis में travel करने की लोगों में coronavirus को लेकर इतना डर है कि वो किसी unknown सा travel करने तक में घबरा रहे हैं अब कर लेते हैं बात खाने पीने को लेकर सीटी के सारे restaurants इस टाइम closed हैं लोग packed food खा रहे हैं और उसके लिए लोग एक बार में ही 2-3 हफते का राशन stock कर रहे हैं शहर में इस टाइम इतनी मारा मारी है कि लोग grocery stores में suit cases में समान भर-भर के ले जा रहे हैं लोग ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि situation इतनी बिगडी हुई है कि लोगों को पता नहीं कि नया stock कब आएगा markets में और coronavirus से चाइना कब उभर पाएगा Precautious measures में लोग mask के साथ ही घरों से भाण निकल रहे हैं मास की भी काफी कमी Wuhan City face कर रही है जिसकी वज़ा से mask की black marketing हो रही है और 4-4 गुना दामों पर mask को इस टाइम पर बेचा जा रहा है पर government ने इस चीज़ पर announce किया है कि अगर ऐसा किया जाएगा तो बेचने वाले पर fine लग सकता है खाने के साथ साथ disinfection solutions और hand sanitizer जो लोगों को इस वक्त self hygiene के लिए सक्थ जरूरी है वो सब भी out of stock है ऐसी situation को हम खुद पे सोच कर देखे तो कह सकते हैं that many people in China may be physically okay and safe but mentally they are not इस curfew जैसे situation में सभी लोग काफी डरे हुए हैं और suffocate हो रहे हैं जितने भी बड़ी buildings या public places हैं वहाँ पर barrigates लगे हुए हैं किसी को भी बिना temperature check के enter नहीं करने दिया जा रहा चाइना की लोगों के अंदर coronavirus को लेकर इतना खौफ है कि वो किसी भी alien चीज़ को छूने से भी डर रहे हैं जैसे कि elevator का button तक वो keys या फिर किसी और चीज़ से प्रेस करना प्रेफर करते हैं सबसे दुख वाली बात ये है कि वोहान के लोग government द्वारा दी जा रहे ही coronavirus related figures पर भी doubt कर रहे हैं ऐसा माना जा रहा है कि coronavirus की figures under reported बताई जा रहे हैं जिन लोगों की जान coronavirus से जा रही है उनका death reason उनकी किसी पहले की बिमारी जैसे की heart disorder या फिर diabetes का बताया जा रहा है इस बात में कितनी सचाई है ये तो बस Chinese government ही जानती है दोस्तों अगर आपको मेरे द्वारा बनाएगी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आप please please मेरे 20,000 subscribers का target पूरा करवाओ I will be so thankful to you और coronavirus को लेकर भारत में जागरुपता की मुहीम में मेरे हिस्सेदार बनने के लिए आप सभी का तह दिल से धन्यवाद क्योंकि ये time sensitive topic है तो अगर मेरे द्वारा दी गई कोई भी जानकारी obsolete हो गई है या फिर पुरानी हो गई है तो please comment करके update कर दे ताकि सभी तक latest information पहुंच सके अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी helpful और informative लगी हो तो यहां नीचे एक लाल रंग का बटन है subscribe का उसको आप दबाना विल्कुल मत भूलें और जब आप subscribe करने साथ में bell icon भी दबा दे ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आपके पास उसकी notification सबसे पहल पहुंच जाएं तो चलो मिलते हैं वेरी अगली वीडियो में अंटिल देन अपना अपना का ख्याल रखें उन्हें धेर सारा प्यार करें share this video if you care for human life